हाँ जी, welcome to the teachers YouTube channel. Haryana के अंदर अभी जो विधानसभा के नए मंत्री बने हैं, नए चुनाव हुए हैं, उनसे रिलेटेड और कुछ पुराने मुख्यमंत्रियों से रिलेटेड फटाफट क्वेश्चन करेंगे, आपको मज़ा आ जाएगा। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें आपको बेस्ट ऑफ लक। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो नायब सिंह सैनी है। और ये कहाँ से विधानसभा, किस विधानसभा से इन्होंने चुनाव लड़ा और जीता? लाडवा से। और ये दूसरी बार बने हैं लगातार, ठीक है, सेकंड टाइम, दूसरी बार यह है प्रधानमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री बने हैं। और यह ग्यारहवें व्यक्ति हैं, व्यक्ति वाइज की अगर बात करें, वैसे पंद्रहवीं विधानसभा है ये हरियाणा की, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। हरियाणा में अक्टूबर 2024 में अभी जो चुनाव हुए हैं वह कौन सी विधानसभा के लिए हुए हैं? तो मैंने पहले ही बता दिया, पंद्रहवीं विधानसभा के लिए हुए हैं। ओके, तो हरियाणा विधानसभा में कुल कितनी सीटें हैं? तो अभी नब्बे सीटें हैं भाई, ध्यान दीजिएगा, अभी नब्बे सीटें हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको फैक्ट करवाने वाला हूँ मैं। देखिए अभी कितनी सीटें हैं? नब्बे। कब की बात कर रहे हैं हम? दो हज़ार चौबीस की। एक बार उन्नीस सौ छियासठ में चलते हैं, जब हरियाणा राज्य अलग राज्य बना था, तो तब चौवन सीटें थी हमारे पास, चौवन, ठीक है, दस इसमें से आरक्षित थी। और इससे ही अगले साल उन्नीस सौ सतासठ में यह सीटें बढ़कर इक्यावन हो गई और उन्नीस सौ सतहत्तर में यह सीटें कितनी हो गई? नाइन्टी। और आज भी कितनी है ये? नाइन्टी, यानी कि नब्बे सीटें हैं। तो छोटी-छोटी जानकारी है, अगर आप इसको आप रिलेट करके पढ़ोगे तो काफ़ी ईजिली ये हो जाएगा आपके लिए। वर्तमान सरकार में परिवहन मंत्री कौन है? तो अनिल विज हैं। मैंने एक बहुत ज़बरदस्त ट्रिक वाली वीडियो करवा रखी है जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो मंत्री हैं आप अच्छे तरीके से उनको याद कर पाएंगे। हरियाणा विधानसभा का मुख्यालय कहाँ पर है? चंडीगढ़ के अंदर है। हरियाणा गठन के समय हरियाणा विधानसभा में कितनी सीटें थी? मैंने अभी करवाया था, चौवन थी, फिफ्टी फोर थी। वर्तमान सरकार में शिक्षा मंत्री कौन है? यहाँ पर शिक्षा मंत्री नहीं, अगर शिक्षा मंत्री की बात हो रही है तो या तो आप इसको जेल मंत्री कर लो, यहाँ पे जेल मंत्री कर लो, शिक्षा मंत्री रहने दो, ठीक है, जेल मंत्री, क्योंकि जेल मंत्री हैं डॉक्टर अरविंद शर्मा। और अगर शिक्षा मंत्री की बात कर लें हम तो शिक्षा मंत्री हैं अभी महिपाल डांडा, महिपाल डांडा, ठीक है। यह मिसप्रिंट हो जाता है, बहुत बार हो ही जाता है, कैसे भी हम कितना भी रोक लें, ठीक है। तो क्या है, जेल मंत्री कौन है? डॉक्टर अरविंद शर्मा। और शिक्षा मंत्री कौन है? महिपाल डांडा। कंफ्यूज मत होना, क्योंकि पीडीएफ में अगर आप देखोगे तो आपको कहीं इसी पर क्लिक कर दो। जेल मंत्री कौन है? डॉक्टर अरविंद शर्मा। कहाँ से हैं ये? गोहाना से हैं। ये इससे पहले लोकसभा में सांसद भी रह चुके हैं और अभी विधानसभा के अंदर ये कैबिनेट मंत्री हैं। महिपाल डांडा यह भी कैबिनेट मंत्री हैं और यह अभी वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हरियाणा के किस ज़िले में सबसे ज़्यादा सीटें हैं? तो हिसार ज़िले के अंदर सबसे ज़्यादा सीटें हैं और पंचकूला के अंदर सबसे कम सीटें हैं, दो सीटें हैं। और पंचकूला के अंदर एक भी सीट आरक्षित नहीं है। अभी हरियाणा में नब्बे सीटें हैं, सत्रह सीटें आरक्षित हैं, लेकिन पंचकूला में एक भी आरक्षित सीट नहीं है। हरियाणा के अंदर पाँच ज़िले ऐसे हैं जिनमें एक भी आरक्षित सीट नहीं है। और हरियाणा का जो कुरुक्षेत्र जिला है, कुरुक्षेत्र, उसके नाम पर खुद की विधानसभा सीट नहीं है, ठीक है। एकमात्र ऐसा जिला है, बाकी सभी जितने जिले हैं, कितने जिले हैं? बाईस, तो बाईस में से इक्कीस के नाम पर अपनी अपनी विधानसभा है, जैसे कि जींद विधानसभा है, सोनीपत ग्रामीण वह भी, पानीपत ग्रामीण वह भी, गुड़गांव, फरीदाबाद जितने भी हैं, लेकिन कुरुक्षेत्र के नाम पर विधानसभा सीट नहीं है। इतनी बातें ध्यान रख लेनी है। हमारा नौवां प्रश्न, कृषि मंत्रालय किस को दिया गया? अभी श्याम सिंह राणा को दिया गया है। एक ट्रिक भी करवाए थे कि कृषि कौन करेगा? किसान। और किसान कहाँ जाते हैं? खाटू श्याम जी के पास जाते हैं कि हे खाटू श्याम जी, अब की बार थोड़े सा हमें आ, अच्छे दाम दिलवा देना ताकि हमारे बच्चे सरकारी नौकरी लग जाएं पढ़कर, है ना, और The Teachers से पढ़ते रहें। चलिए, हरियाणा विधानसभा में कितनी सीटें आरक्षित है? तो अभी कितनी है? सत्रह। और उन्नीस सौ छियासठ में जब हरियाणा बना तब कितनी थी? सिर्फ दस थी। ग्यारहवां प्रश्न, महिला और विकास मंत्रालय किसके पास है? श्रुति चौधरी के पास है। और श्रुति चौधरी तोशाम, तोशाम विधानसभा क्षेत्र से इन्होंने क्या किया है? चुनाव जीता है। नायब सिंह सैनी ने किस विधानसभा से चुनाव जीता है? लाडवा से। लाडवा कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र के अंदर है। दूसरी बार ये लगातार सीएम बने हैं। इतनी बातें आपको ध्यान रख लेनी है। और सिर्फ चौवन साल के हैं ये, ठीक है। और आज़ाद भारत में इनका जन्म हुआ है, ठीक है। हरियाणा का वर्तमान खेल मंत्री कौन है? Gaurav Gautam. Very very important Gaurav Gautam, क्योंकि इनका थोड़ा सा जिक्र कम है, लेकिन खेल मंत्री मंत्रालय इनको सौंप दिया गया है। तो देखिए, जब भी हम खेलते हैं तो अगर जीत जाते हैं तो घर वालों को तो गौरव होता ही है, तो इस याद कर सकते हो। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। उन्नीस सौ छियासठ में जब हम पंजाब से अलग हुए तब यही थे हमारे क्या मुख्यमंत्री। सबसे कम विधानसभा सीट किस जिले में है? पंचकूला के अंदर है। वैसे चरखी दादरी के अंदर भी है, लेकिन <clears throat> यहाँ पर पंचकूला ही ऑप्शन में दिया गया है। हमारा सोलहवां प्रश्न, हरियाणा में सबसे अधिक बार बनने वाले मुख्यमंत्री कौन हैं? तो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला साहब हैं। यहाँ पर इसको आप थोड़ा सा देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है ये? चौधरी ओम प्रकाश चौटाला। चलिए, वर्तमान सरकार में पंचायत और विकास मंत्री कौन है? कृष्ण लाल पंवार। ध्यान दीजिएगा, कृष्ण लाल पंवार है, क्या है? पंचायत और विकास मंत्री। नागरिक उड्डयन मंत्रालय किसके पास है अभी? विपुल गोयल के पास है। वर्तमान सरकार में कैबिनेट मंत्री श्रुति चौधरी किस विधानसभा से है? तो तोशाम, और तोशाम कहाँ पर है? भिवानी के अंदर है। और महिला विकास मंत्रालय इनके पास है। शराबबंदी किस मुख्यमंत्री के काल में हुई थी? बंसीलाल के कार्यकाल में हुई थी। बहुत बार बचा बता भी चुका हूँ। उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच हुई थी। और बंसीलाल साहब क्या थे कि बंसीलाल जी ने उन्नीस सौ सत्तर में इन्हीं के समय हरियाणा के हरियाणा में बिजली पहुंचने का कार्य हुआ था। और आधुनिक हरियाणा का निर्माता, आधुनिक हरियाणा का निर्माता भी इन्हीं को क्या बोला जाता है। हरियाणा का लोहा पुरुष, लोहा पुरुष, लोहा पुरुष भी इन्हीं को बोला जाता है। शराबबंदी भी इन्हीं के टाइम पे हुई है। सबसे कम समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री तो वो कौन से थे वो? चौधरी ओम प्रकाश चौटाला थे सिर्फ पाँच दिनों के लिए। दो चीज़ें हैं, एक तो पाँच दिनों के लिए ये सिर्फ मुख्यमंत्री रहे और दूसरा पाँच बार ये मुख्यमंत्री बने, यानी कि सबसे ज़्यादा बार बनने वाले भी यही, सबसे कम समय तक बनने वाले भी यही, ठीक है। सबसे ज़्यादा समय तक नहीं, सबसे ज़्यादा बार, ठीक है। बाईसवां प्रश्न, वर्तमान सरकार में महिपाल ढांडा के पास कौन सा मंत्रालय है? तो सबसे ज़रूरी तो यही कि शिक्षा मंत्रालय है। सेकंड आपके लिए आ, यही कि संसदीय कार्य भी इनके पास है, ठीक है। चलिए आर्काइव भी आप इसको नोट कर ही लीजिएगा। प्रिंटिंग और स्टेशनरी किस मंत्री के पास है अभी? तो राजेश नागर के पास है और तिंगांव विधानसभा से ये जीते हैं, ठीक है। हरियाणा के कौन से मुख्यमंत्री भारत देश के उप, उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं? तो चौधरी ताऊ देवीलाल जी, सबको पता ही है। और हरियाणा का पहला गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन था? राव वीरेंद्र सिंह थे। और यही क्या थे, विधानसभा के पहले अध्यक्ष भी रहे हैं, मतलब मुख्यमंत्री बनने से पहले अध्यक्ष भी रह चुके हैं राव वीरेंद्र सिंह। और यह क्या थे, जब यह उन्नीस सौ सतासठ में बने थे तब क्या था, यह पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। और इन्होंने एक पार्टी भी बनाई थी, विकास हरियाणा पार्टी, VHP, विकास हरियाणा पार्टी के नाम से। सो I hope कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी और कोशिश कर रहे हैं कि आप तक लगातार पूरा पूरा कंटेंट हम पहुंचा दें। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं यहीं विराम देता हूं, लेकिन विराम देने से पहले जस्ट छोटी-छोटी बातें कर लेते हैं। एक तो यही कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, अच्छी मतलब कि बहुत अच्छी लगी हो, तो सो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेशन देता है कि हम आपके लिए आगे भी अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाते रहें। दूसरा, जितनी भी मैं वीडियोज़ की बात कर रहा था, जैसे कि आपको एक वीडियो देखनी चाहिए हरियाणा का मंत्रिमंडल, हरियाणा का मंत्रिमंडल क्यों देखनी चाहिए? क्योंकि यहाँ से आपका क्वेश्चन में, मतलब पेपर में आपका पक्का क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। हरियाणा का मंत्रिमंडल, आपको यह वीडियो देखनी ही चाहिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अदरवाइज आप ढूंढ लेना हरियाणा मंत्रिमंडल और साथ में चैनल का नाम डाल दिया करो। जो भी आपको वीडियो चाहिए, आप मंत्रिमंडल कुछ भी चाहिए, साथ में The Teachers डाल दिया करो। तो आप उस वीडियो को देखिए, ट्रिक के हिसाब से आपको याद करवाया, क्योंकि भाई 2024 में बैठे हैं, 2029 तक की ये सरकार है, तो पाँच साल पड़े हैं, तो पाँच साल में आप पता नहीं कितनी बार एग्जाम दोगे, तो मंत्रिमंडल तो एक ही बार है ना, तो इसको रट लो, देख लो, ट्रिक सब कुछ तो है, जस्ट आप पढ़ते रहो। अगर आप पढ़ोगे नहीं तो बाबू भैया क्या कह सकते हैं। दूसरी बात, आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। जस्ट आप पढ़ते रहिए, दिन रात आप लगे रहिए। बहुत बार लाइफ में समय ऐसे आता है क्या हमारा मूड नहीं होता या फिर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, समस्याएं आ जाती हैं, लगता है कि नहीं हो पाएगा, स्टडी काफ़ी टूट गई है, काफ़ी वीक हो गए हैं आप। तो मैं जस्ट आपको यही कहना चाहूँगा कि आप एक दिन में बहुत कुछ नहीं उखाड़ सकते, लेकिन आराम आराम से, आराम आराम से, आराम आराम से चल के एक दिन तो उखाड़ ही सकते हैं ना। तो आपको एक सरकारी नौकरी चाहिए, आपके जज्बे को सलाम है, जस्ट आप पढ़ते रहिए।
आप कैसे भी करके थोड़ा सा टाइम निकालिए। मैं यह नहीं कहता कि आप मेरे ही यूट्यूब चैनल से पढ़ें, आप पढ़ते रहो। मुझे अच्छा लगता है कि कहीं से कोई भी पढ़े बस, क्योंकि स्टडी ही एक ऐसा वे है हम लोगों के लिए जो हमें काफ़ी आगे निकाल सकता है। जस्ट आप पढ़िए, आपको दिन में टाइम नहीं है रात को पढ़िए, रात को टाइम नहीं है दिन में, कहीं पर भी थोड़ा सा टाइम निकाल के पढ़िए। यकीन कीजिएगा कि जब आप सक्सेस हो जाएंगे किसी भी फील्ड में जिसमें आप जाना चाहते हो, जहाँ भी आप पहुँचो, तब आपको यह छोटी-छोटी बातें याद भी आएंगी और आपका प्रीवियस टाइम भी याद आएगा कि हाँ वैसे मेहनत करता था, वहाँ बैठती थी, वहाँ से उस सर की वीडियो देखती थी, उस सर के नोट्स पढ़ती थी, जो भी है, तब आप सारे के सारे दुख भूल जाओगे। तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि आपकी लाइफ में कितना भी कुछ बुरा हुआ हो, आपने कितने भी काले दिन देखे हो, कितने भी आपने कुछ भी सहा हो, सो प्लीज़ मैं तो जस्ट आपको यही कहूँगा कि आप पढ़ते रहिए। पढ़ाई से, पढ़ाई एक ऐसा ज़रिया है जो आपकी पूरी लाइफ को, आपकी सभी पुस्तकों को, आपका पूरा एक हुलिया बदल देगा। और हाँ, सच्चे रहिएगा प्लीज़, और किसी के साथ भी कोई वैर विरोध नहीं, जस्ट खुद काम से काम रखिए और यकीन कीजिए कि एक दिन आपके हाथ में सब कुछ होगा, सब कुछ मतलब कि सब कुछ। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को यहीं पर विराम दे देते हैं। Thank you guys.